है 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 दोस्तों इस चैनल है लपीपी में आप सभी का स्वागत है आज का डिक्टेशन उच्छ गती अभियास खंडे दोगी परती लेकर संक्या 57 और 58 से लिए आ अगर आपने भी तक हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब से नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब से जरूर करें और बैल आइकन को दबाना मत भूलेगा अगर किसी परकार की इस चैनल संबंद कोई परसानी है तो आप हमसे कमेंट कर सकते हैं या हमार अध्यक्ष महुद है भारत संसार के सभी देशों के सांती और मैजरी की नीटी का अनुसरण करता रहा है और ऐसे अवसरों पर जब भी यहाँ आसा हुई की हम सांती इस्तापना के हेतु कुछ कर सकते हैं हमारे देश ने जिमेदारियों को उठाने में कोई संकोच नहीं किया कोरिया में मेरी सरकार ने टथस्त रास्टिय परत्यावरतन आयोग की अध्यक्षता स्विकार की और युद्ध बंदियों के भविश्य के संबंद में अंतिम निर्णे होने तक उनकी देख भाल के लिए सरक्षण सेना वहां भेजी दुरुभाग्यवस विराम संधी समझोते में सुजाई गई पद्धती के अनुसार कारवाई नहीं की जा सकी जिसके कारण एक कठिन इस्तती पैदा हो गई कुछ दिनों मैं ही आयोग अपना काम समाप्त कर देगा और सरक्षण सेना अब धीरे धीरे भारत वापस आ रही है कोरिया में परमुक विवाद गरस्त प्रस्नों का अभी तक निप्टारा नहीं हुआ है मुझे पूर्ण आसा है कि संयुक्त रास्ट संग की महासवा में अथ्वा कहीं और इन आवस्यक मामलों को सुलजाने का सीगर ही परेत्न किया जाएगा अब सबकी और से और अपनी और से मैं कोरिया में तथस्त रास्तिय परत्यावरतन आयोग में अपने परतिनिधियों और सरक्षण सेना के अधिकारियों तथा सिपाईयों की इस बात के लिए परसंसा करना चाहूंगा कि उन्होंने एक कठिन और नाजुक काम को बड़ी योग्यता तथा निस्पक्षता के साथ निभाया विदेशों से भारत के संबंद मैत्री पूर्ण बने रहे हैं यद पी कभी कभी गलत फैमियां पैदा हो जाती हैं इस समय सरकार के परतिनिधी चीनी गणतंत्र की सरकार से तिब्बत के संबंद में सामानी हित के विभिन मामलों पर बातचीत कर रहे हैं मुझे पूरी आसा है कि इस बाजतीत के परिणाम सरूप सभी विशिष्च समस्याओं के बारे में समझोता हो सकेगा सोवियत संग और कई अन्य देशों से हमारी व्यपारिक संदियां हुई है पिछले वर्स हमारे परधान मंत्री पाकिस्तान के परधान मंत्री से मिले ये मुलाकाते मैत्री पूर्ण थी और इनके फल सरूप दोनों देशों के बीच कई एक विवाद गरस्त मामलों के बारे में जो बहुत दिनों से चले आ रहे थे पारध परिक सदभावना पैदा हो सकी इस दिसा में हम कुछ आगे बड़े थे पर दुरभाग से कुछ ऐसी घटनाएं घटी है जिनके कारण प्रगती में रुकावटे पड़ रही है मुझे खुसी है कि मेरी सरकार और सिलंका की सरकार के बीच सिलंका के भारती परिवासियों के प्रस्त पर समझोता हो गया है इस समझोते द्वारा उक्त समस्या का अंतिम रूप से निप्टारा नहीं होता परन्तु उस दिसा में यहो पहला कदम है और समस्या के हल के लिए गंभीर परियास है इसलिए मैं इसका स्वागत करता हूँ अपने पडोसी राष्टों सिलंका तथा वर्मा से जिनके सांथ हमारे भगौलिक ही नहीं बलकी चिरकाल से सांस्कृतिक संबंद भी हैं मैत्रिपून संबंद को उन्नत करने का मेरी सरकार सत्त परियास करती रही है पस्चिमी एशिया के देशों और मिस्र के सांथ हमारे मैत्री संबंद हैं और पारस्परिक सैयोग के रहे हैं सुडान के निर्वाचक आयोग के सदस्य के रूप में हमारे निर्वाचन आयुक्त की सेवाओं की परसंससा की गई है और चुनाव वेवस्तित धंग से संपन्न हो गए हैं अध्यक्ष महोदै मैं सुडान में स्वादिन्टा के उद्य का स्वागत करता हूँ जो स्वमेव तो सुब है ही चिरकाल से तरस्त और आजकल भी अनेक संकटों के सिकार अफरीकी भूखंडों को हावी उन्नती के लिए भी यह एक सुब लक्षन है गत वर्स इस अवसर पर मेरे अभिभासन के बाद भारतिय संग में आंद्र नामक नए राज का उद्य हुआ है भारतिय राजियों में इस अभिविर्दी का मैं स्वागत करता हूँ और नए राज की सफलता की कामना करता हूँ भारत के राजियों के पुनरगठन की मांग को देखते हुए मेरी सरकार ने इस कारी के लिए एक आयोग की स्तापना की है जिसमें योग और अनुभवी सदस्य रखे हैं यह कार्य बड़ा और एतिहासिक महत्व का है इसे वस्तूगत रूप से पून सांत चितता के सांत करना है जिससे संबंदित छेतरों की जनता का और इसके सांत ही समस्त राष्ट का अधिक कलियान हो सके मुझे पून विस्वात है की इस आयोग के काम में सभी लोग सदभावना और समझधारी के सांत सैयोग दिंगे हमारे संग के दो राजियों में तिरु वांकुर कोचिन और पटियालात था पूरवी पंजाब रियास्ती संग में आजकल आम चुनाव हो रहे हैं उप्रयुक्त दूसरे राज में सविधान सुचारू रूप से नहीं चल सका और नए चुनाव होने तक प्रसासन का कार्यभार मुझे अपने अधीन लेना पड़ा हमारी पर्थम पंच वर्षिय योजना को आधी अवधी समाप्त हो चुकी है कुछ मामलों में प्रगती इतनी अच्छी नहीं हुई की जितनी हम आसा करते थे परंतु कुछ अन्य मामलों में महत्वपूर्ण प्रगती हुई है सामुदाइग योजना कारियों के कार्य में विशेश रूप से उन्नती हुई है और राश्ची विकास कार्य में भी जिसका स्री गणेस अक्टूबर उन्निस सो तिरेपन में हुआ था संतोस जनक उन्नती हुई है इस कारी में जनसाधारण का योगदान बहुत उत्सा वर्धक है यह कारे का यह पहलू बहुत ही आसा जनक है यद्दिपी और द्योगिक उत्वपादन में और कई एक दूसरे छेतरों में विशेश प्रगती हुई है फिर भी व्यापक बिरोजगारी की समस्या मेरी सरकार के लिए चिन्टा का विशे है लोगों को अधिक रोजगार दिलाने के उत्देश से योजना आयोग पहली पंस परस्य योजना पर पुनर विचार कर रहा है साधरन आर्थिक इस्तिती में बराबर सुधार हुआ है 1952 तिरेपन में अनाजो का उत्पादन उसके एक वर्स पहले की अपेक्चा पांच लाख टन अधिक हुआ है और इस वर्स की इस्तिती भी अच्छी है खाद की इस्तिती में सुधार बहुत संतोस जनक है और देश इस दिसा में आत्म निर्भडता के लक्ष की और तेजी से आगे बढ़ रहा है और द्योगिक उत्पादन में विसेश कर सूती कपड़े, कागज, रसायनिक परदात, बाई साइकल, नमक और बहुत से इंजिनेरिंग संबंदी उत्योगों के छेत्र में उत्पादन काफी जादा होता रहा है और द्योगिक उत्पादन की सूचक संख्या बढ़कर 1953 में 1345 हो गई जबकि 1952 में वह 129 थी युद्ध के बाद से हमारे औद्योगिक उत्पादन का यहा उच्सतम इस्तर है इसपात उद्योग के विस्तार और इसपात के एक नए कारखाने की इस्तापना के संबंद में इस समय अंतिम कारवाई हो रही है पटसन और चाय उद्योग अब अच्छी इस्तती मैं है है इस टॉप है दोस्तों हमने सब्सक्राइब की गजिसे बोला है अगर आपने लिखा है तो इसका टास्किप्शन जरूर कीजिए जिसकी लिंक आपको नीचे हमारे डिस्किप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आप हमारे वट्सपाइब डोनों ग्रूप में इसके पीडिया प के बारे ही बता चल सके और आपको अगर इस चैनल लिखने पड़ने समझने में किसी परकार की इस चैनल सम्बंदी प्रसानी होती है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में हमसे जरूर पूछ सकते हैं या हमने एक वीडियो गनाई है जिसके लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन म आप देख सकते हैं थैंक यू सो मच आल दो बैस फोर यूर एक्जाम्स